परम सनमानयो गुरूरू गुरू खाल्चा सा संगजी वाहे गुरू जी का खाल्चा वाहे गुरू जी की फते। एक बार सचे पाशा तांता शिरीगुर अर्जन देव साहग जी महराज दिवान लगा के बैठे सन। संगता दर्शन करके निहाल हो रही हैं सन। ते एना संगता विचों पाई लालू बिच ते पाई बलू बिच ते तीसरा प्यारा हरी दास एह तिन्ने मिलके साथ गुरू जी दे दर्शन कर्ण वासते आये ओनाने हाथ जोड के बंदना कीती ते गुरू जी दे पास बैठ गए फेर तिन्ना ने बेंती कीती हे सचे पाशा सान। कोई चंगा उपदेश सुनाओ ते आपने सिखा दे नाल सान। मिलादो जेस तरावी सड़ा उदार होवे तुसी आ पीरखा दा नाश करदो दूसरे दा बुरा अपने मन वेचतार ना करया करो फिर तनु किसे रिती अनुसार दोख नी होएगा। गोर सिखा दे नाल बड़े प्रसन होके बोल्या करो ते प्रेम नाल दोमे हाथ जोड के बंदना करया करो मिठा बोल्या करो ते नीमे होके चल क्या करो एह पंजे करम मनोखनू सोख दन देहन। एह साब करो एनू पुलणा नी तो अड़ा ग्रिस्त देवेची कल्यान हो जाएगा। सारे सेख जाद सादगुरुजी दा उपदेह सुणके उस दी कमाई करन लगे ता ओना दे सारे कलेश मिट गए। फेर शिरीगुरु अर्जन देवजी दी शर्न वेच पाई निहालू तुलसिया ते पाई भूला चंडिया आए। ओ सादगुरुजी दे पास बैठ गए ओस समय कीरतन हो रहा सी। ओ सुण लग पए। शिरीगुरु नानक देवजी दी महान उपमा है। सोन दे विचार दे ओथे बैठे रहे। सारे दे मान वेच शंका हो गया। बहत ए पुर्शाने जिमें पहला चगडा पाया होया सी। ओस्त्रा ओह हाथ जोड के पुछन लगे सेख बनल लई साड़े मान वेच बड़ा प शिरीगुरु नानक देवजी नू जनकाद अवतार केंदे हन। साननू सारा पेद समझाओ जिसनो सुनके साड़े मान वेच सिदक आवे ते सिखी पांथ वेच पईए जिस वेच सारे सुख प्राप्थान बहुत देरतों साड़े मान वेच अजेही संसा है इसलए सारे मनुखादे परमनू निवेर्थ करो। गुरु अरजन देवजी ने सुनके बचन कीते शिरी साद़गुरु नानक देवजी गुणादी खान हन। जीनानू वेद बयांत बयांत केंदे हन। सब ठक के हार गए हन। ते केसे नेवी शिरी गुरु नानक देवजी दा पेद नहीं पाया। ब्रह्मा शिवजी ते ब्रह्मा दे चार पुतर सनक सनन्दन सनातन ते सनत अपनी बुद्धी दी शक्तिना लब-लब के हार गए हन। शेश नाग नित हजारा ना केंदा है पर उस प्रमात्मा दे गुण दे आंतनू कोई भी पा नहीं सकदा। पापा दे पार्थले तीरज रही थोई तरती ने बहुत गिंटियां ते बेंतियां कितियां। जोग यग ते ताप करन दी मनुखा विच शक्ति ना रही शुब कर्मा बगैर मनुखा दी दशा बहुत पैडी हो गई। फेर तरती ने पापा दे पार्थले परमात्मा अके बेंति किती। के मैंनू हुण कोई आश्रा दियो, जेस आश्रे में स्थेर हो सका। ते मेरे हिर्दे वेच तीर जावी। परमातमा जिसदा अचरज रित्र है ओ सारे जगतनू बनोण वाला है, पालना करन वाला है, ते नाश करन वाला है। उसने आके शिरी गुरु नानक देवजीता रूप तार्न किता ते अनुपाम गुर सिखी, उत्पन किती। सारे मनुखानू शक्ती रही देख्या, किसे ने भी योग, यग, जातापतार नहीं सी किता है। एस करके ओना ने गुरु सिखी दी रिती चलाई, जेडी सारी जगत वेच फैली, ते हमेशा लई बहुत वदी। सात नाम दा जाप करना दसया, दान, इशनान, प्रेम सहित, चेतनू लोना दसया, चारे वेदा दा सार लेया, ते देशी पाशा विच उसनू कैद दता। संस्कृत विच जड़ी बड़ी दुरलब सी, ओ लखा नो अपनी पाशा विच प्राप्त हो गई, जिसनू असी गुर्बानी केंदे हां। जिसनू विखन ते समझन नाल, मनोख फिर दोख नी पौँदा। वेद से दान दी, या थार्थ पाशा कीती, किरपालू गुरुजी ने किरपा करके, रास पिन्नी बाणी दी, रचना कीती। एसलई तुसी भी बाणी ते विचार करो, हिरदाट का के, आपनी दूविदानू दूर करो, सिदक तरो, ते सिखी दी पालना करो, तुसी दुखी होके, जमा दे वास नी पाऊंगे। शिरी गुरु अरजन देव जी दे बचन सुनके, ओ बहुत परसान होए। ओना दे सारे शंके दूर हो गए, ते फिर सिख बन गए। फिर गुर्बाणी नू विचारन लगे, पगती ग्यान दी, जेडी वड़ा करन है। एस वरकार ओना दा कल्यान हो गया, बाद विच महा गुरु जी दी सेवा कर दे रहे। फिर पाई तोता, पाई मद्दू, पाई गोखु, ते पाई टोड़ा महता, चारे बड़ा हिततार के गुरु जी दे पास हाए। एकठे होके शिरीकुर अरजन देव जी दे पास हाए, ते चर्न कमला ते अपना सीस निवाया, हाथ कोबा सुनके आए हाँ, असी आपने आपनों उदार लई, उचित जानया है। शिरीगुरु अरजन देव जी सुनके बोले, तुसी सारे मिलके गुर्बानी पड़या करो, फिर आपस वेच विचार करया करो। गुर्देव जी ने किस आशे नाल एदा उचार्न किता है, ज उसनू छाड़ देओ, जो ग्रहन योग है, उसनू ग्रहन करो। फिर पुछन लगे ते बोले, बानी दा पड़ना ते जड़ा विचारना है, इना दो हातों किना पन प्राप्त होंदा है। जड़ा इसतों भी जादा फ़ल दिन्दा है, ओ भी सानू किरपा करके समझाओ। आप जीदे पवितर मुखतों असी महातम सुनिये, ओ कुझ ही असी करिये, जिस्तों सुख प्राप्त होबे। गुरु जीने कहा, एना दो फ़ल इस तरह जाणों कि सुन के हिरदे विच शर्दा उत्पन हुंदी है, जो गुर्बानी दा पाठ करदा है, उस दे महान पापा दावी नाश हो जानता है, अंता करन नू एहे नित कॉमल करदा है, प्रीतनाल जेडा निता प्रती पड़े, अमरत विले ओठके पाठ कंट करे, ते एकचेत हो के अपने मन दा मैलान करे, ज्यादा पन उपजेगा, ते सुख पावेगा, पढ़ सुन के समू मनुखा नू फ शोद हो जानता है, जेडे गुर्बानी विचारदे रिंदे हन, जास आदी इच्छा मन विच नीतार दे, केवल अपने हिर्दे विच कल्यान ही जोंदे हन, ओना मनुखा नू ग्यान प्राप्त हो जानता है, जिमें लकड विच आगरेंदी है, पर यतन तो बगैर मनुख प्राप्त नी कर सकदा, जे यतन करके बाहर काड लेंदा है, ता सारे कारज सिद्ध हो जानते है, लकड भी फिर अगनी रूप ही हो जानती है, सारी ही बड़ा तेल परकाश पूंदी है, इस तरह जेडे गुर्बानी ते विचार करते हन, ओना दे तानदा भी मान दूर हो हो जानता है, ते हिर्दे विच्चों दवैदी दुविदादा नाश हो जानता है, जिस समय स्रीर्दा भी मान दूर हो जानता है, कि मैं ब्रम्हा ता उस्तों बाद इह निहाल हो जानता है, इसलिए तुसी सत्संग करके गुर्बानी नो अपने हिर्दे विच विचार के प पए तो साव संगर जी इस तरह शिरीगुर अर्जन देव साहब जी महराज सिखा दे शंक्यानू नविर्त कर दे सन ते ओना दे बचन सुनके बहुत सिख मोक्षनू प्राप्थ हुन दे सन तन गुरु अर्जन देव साहब जी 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 हों या पुल्ला चुकां दी खेमा बक्षनी जी दासन आगया देव वाहगुरु जी का खाल सा वाहगुरु जी की फते झाल